दोस्तों, क्या आप कभी ये सोच सकते हो कि शाहरुख खान जैसा किंग, शाहरुख खान जैसा बड़ा स्टार बिग बॉस के घर के अंदर एज ए कंटेस्टेंट Entry ले ले, या फिर अमिताभ बच्चन जैसा बड़ा स्टार बिग बी, मतलब सदी का महानायक बिग बॉस के घर के अंदर कंटेस्टेंट के तौर पर आ जाए? कुछ ऐसी खबर मेरे हाथ लगी है, मेरे पास एक आर्टिकल आया है, तो मैं सोच रहा हूं कि आपको यह खबर जरूर सुन लेनी चाहिए। काफी इंटरेस्टिंग खबर है, बिग बॉस से जुड़ी हुई है। तो यहाँ पर राजेश खन्ना को तो आप सब जानते ही हो, और कहा जाता है कि राजेश खन्ना बॉलीवुड के सबसे पहले सुपरस्टार थे, और जैसा फेम राजेश खन्ना ने देखा था आज तक वैसा फेम कोई भी नहीं देख पाया। यहां तक कि शाहरुख खान और अमिताभ बच्चन को भी कहा जाता है कि ये भी उस तरह का फेम नहीं देख पाए जिस तरह का फेम राजेश खन्ना ने अपने टाइम में देखा था। तो आप सोच सकते हैं, इमेजिन कर सकते हैं कि राजेश खन्ना कितने बड़े सुपरस्टार थे। ऐसे में इस आर्टिकल में बड़ी शॉकिंग चीज लिखी हुई है, यकीन नहीं होगा आपको। देखो, मैं पढ़ पढ़ के कुछ चीजें आपको सुनाता हूं जो कि इस आर्टिकल में लिखी हुई हैं। According to 2012 Rediff article, journalist Ali Peter John, उन्होंने ये बात मीडिया में आकर बताई कि कुछ सालों पहले बिग बॉस के मेकर्स ने उनको फोन किया था और राजेश खन्ना के साथ मीटिंग फिक्स करने के लिए किया था। वो चाहते थे कि वो जो हैं, जो ये जर्नलिस्ट हैं, वो बिग बॉस के मेकर्स की मीटिंग राजेश खन्ना के साथ फिक्स कर दे, क्योंकि वो राजेश खन्ना को बिग बॉस के घर के अंदर एज ए कंटेस्टेंट लाना चाहते थे। ये बात है 2010 से पहले, कुछ सालों पहले की, जब राजेश खन्ना को मेकर्स बिग बॉस के घर के अंदर Entry दिलवाना चाहते थे। ऐसे में जर्नलिस्ट का कहना है कि जब मुझे ये कलर्स की तरफ से कॉल आया तब मैंने उनको कहा कि राजेश खन्ना ऐसा शो थोड़ी करेंगे, लेकिन कलर्स वालों ने मुझे कहा कि आप कन्विंस तो करो, क्योंकि हम उनको साढ़े तीन करोड़ पर एपिसोड का ऑफर कर रहे हैं। इतनी बड़ी रकम मुझे नहीं लगता कि बिग बॉस के पूरी हिस्ट्री में किसी कंटेस्टेंट को दी होगी। इतने साल पहले वो साढ़े तीन करोड़ पर एपिसोड का देने को तैयार थे। आज के टाइम में भी बिग बॉस सीजन 18 आ गया है, मुझे नहीं लगता कि साढ़े तीन करोड़ किसी भी कंटेस्टेंट को बिग बॉस के घर के अंदर आने के लिए ऑफर किया गया था। इतना बड़ा अमाउंट उन्होंने ऑफर किया था। तो यहां पर आगे वो कहते हैं कि मेकर्स का कहना था कि आप एक बार उन्हें कन्विंस तो करो। तो मैंने उन्हें जाकर बताया कि बिग बॉस के मेकर्स आपको बिग बॉस के घर के अंदर एज ए कंटेस्टेंट लेना चाहते हैं। तो जर्नलिस्ट का कहना है कि राजेश खन्ना ने मुझे इनकार कर दिया कि मैं ये शो नहीं करूंगा। राजेश खन्ना ने साफ इनकार कर दिया और बिग बॉस के मेकर्स को इनकार कर दिया जर्नलिस्ट ने कि राजेश खन्ना नहीं मान रहे हैं। ऐसे में आगे उन्होंने कहा कि कुछ दिनों बाद Rajesh Khanna called me and said that he wanted to do the show. और राजेश खन्ना कुछ दिनों के बाद ये शो करने के लिए तैयार हो गए, लेकिन जब मैंने कलर्स वालों से बात की तो कलर्स वालों ने कोई भी इंटरेस्ट इसमें नहीं दिखाया। यानी कलर्स वालों ने आगे से इनकार कर दिया कि वो अब राजेश खन्ना को बिग बॉस के घर के अंदर नहीं लेना चाहते। लेकिन यहां पर काफी ध्यान देने वाली बात यह है कि राजेश खन्ना जैसे बड़े स्टार को बिग बॉस के घर के अंदर लाने के लिए मेकर्स साढ़े तीन करोड़ रुपए ऑफर कर रहे थे और एक ऐसा स्टार जिसने अपने टाइम में ऐसी पॉपुलैरिटी देखी है जैसी आज तक बॉलीवुड में कोई भी नहीं देख पाया। और ये बात उस टाइम की है जब राजेश खन्ना का करियर पूरा खत्म हो चुका था, पूरे राजेश खन्ना जीरो हो चुके थे। और इसके पीछे की वजह हर कोई अमिताभ बच्चन को ये बताता है कि अमिताभ बच्चन की फिल्में जिस तरह से आई थी, हर कोई राजेश खन्ना जैसी रोमांटिक फिल्में छोड़कर एंग्री यंग मैन और एक्शन फिल्में देखना पसंद कर रहे थे। और राजेश खन्ना और राजेश खन्ना के साथ अमिताभ बच्चन की दुश्मनी भी काफ़ी ज़्यादा पॉपुलर रही, क्योंकि राजेश खन्ना भी ये पूरी तरह से यही मानते थे कि अमिताभ बच्चन की वजह से उनका करियर डूबा है। तो इस तरह की खबर मेरे सामने आई कि बिग बॉस में राजेश खन्ना को भी आने का ऑफर दिया गया। अगर वो बिग बॉस के घर के अंदर आते तो वो सीजन भी एक यादगार सीजन बन सकता था। ऐसे में देखना ये होगा कि क्या आने वाले सीजन, जो आने वाले सीजन है, उसमें भी हम सबको कोई बड़ा सुपरस्टार देखने को मिलेगा या नहीं। हाँ, ऑफर तो जरूर करते होंगे, जिस तरह से ये खबर सामने आई है, कुछ तो खबरें ऐसी होंगी जो सामने नहीं आती। फिलहाल आपका इसके बारे में क्या सोचना है कमेंट बॉक्स में जरूर लिखें। और बिग बॉस से जुड़ी लेटेस्ट से लेटेस्ट अपडेट्स के लिए चैनल को सब्सक्राइब जरूर करें और फेसबुक पर देख रहे हैं तो पेज को फॉलो जरूर।